पाएं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले। Subscribe करें NS NOW.
नमस्कार, NS NOW देख रहे हैं आप। और जनगणना को लेकर इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है। हर 10 साल में जनगणना होती है। पिछले 2021 में जनगणना होनी थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जनगणना नहीं हो पाई थी और इसे टाल दिया गया था। अब ये खबर सामने आ रही है कि अगले महीने से यानी सितंबर से जनगणना हो सकती है और इसका आंकड़ा जो है, जो नतीजा है, वो 2026 तक जारी कर दिया जाएगा। यानी जनगणना सितंबर से शुरू होगी और 18 महीने तक आंकड़े जुटाने के बाद इसकी रिपोर्ट जारी की जाएगी। अब कुल मिलाकर हम आपको जो खबर सामने आ रही है जनगणना को लेकर, कैसे और कब से जनगणना शुरू होगी, इस बारे में आपको पूरी खबर विस्तार से बता देते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर यह अखबार की कटिंग दिख रही होगी जो 21 अगस्त की है, जहां पर आप तारीख भी देख सकते हैं, 21 अगस्त लिखी हुई है। और यहां पर लिखा हुआ है कि अगले महीने से देश में जनगणना शुरू होने जा रही है। देश 3 साल से इंतजार कर रहा है। नियमतः जनगणना 2021 में होनी थी, मगर कोविड की वजह से इसे स्थगित कर दिया गया था। आज़ादी के बाद ऐसा पहली बार हुआ जब सरकार समय पर जनगणना नहीं करवा पाई। सूत्रों के अनुसार इस जनगणना के अंतिम नतीजे वर्ष 2026 तक मिल सकते हैं। जनगणना में विलंब से हुई वास्तविक आंकड़ों की कमी को पूरा किया जाएगा। जनगणना की जिम्मेदारी से जुड़े दो वरिष्ठ अधिकारियों ने इसकी पुष्टि कर दी है। उन्होंने बताया कि जनगणना का काम 18 महीने में पूरा हो जाएगा। मार्च 2026 तक इसके नतीजे मिल जाने की उम्मीद है। यानी 18 महीने तक जनगणना का कार्य चलेगा। सभी लोग घर घर जा कर के जो कर्मचारी रहेंगे वो जनगणना के आंकड़े जुटाएंगे और मार्च 2026 तक उम्मीद है कि इसके नतीजे जो है सरकार द्वारा जारी कर दिए जाएंगे। जनगणना में देरी की वजह से वास्तविक आंकड़ों को लेकर सरकार की आलोचना हो रही थी। सरकारी योजनाओं और नीतियों के लिए अप्रासंगिक हो चुके 2011 की जनगणना के आंकड़ों का ही इस्तेमाल किया जा रहा था। एक और यहाँ पर हम आपको बता दे रहे हैं कि मतगणना कार्यक्रम की विस्तृत रूपरेखा को केंद्रीय गृह मंत्रालय और सांख्यिकी मंत्रालय मिलकर बना रहे हैं और प्रधानमंत्री कार्यालय से अंतिम मंजूरी मिलने के बाद ये कार्यक्रम शुरू कर दिया जाएगा। अब जैसा कि हमने आपको बताया था कि जब पिछली बार जनगणना होने वाली थी तो उसमें कुछ बजट जारी किया गया था, जिस बजट को अभी तक खर्च नहीं किया गया है। कुल आठ हज़ार सात सौ चौवन दशमलव दो तीन करोड़ का बजट जनगणना के लिए निर्धारित किया गया है। 2024-25 के केंद्रीय बजट में जनगणना के लिए आठ हज़ार सात सौ चौवन दशमलव दो तीन करोड़ रुपए के प्रावधान को मंजूरी दी गई है। यह बजट 2021 में आवंटित बजट से 1309 करोड़ रुपए कम है। यानी कि 2021 में जब जनगणना होनी थी उस वक्त जो बजट जारी किया गया था उससे कम बजट इस बार जनगणना के लिए जारी किया गया है। तो इससे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ असर तो पड़ेगा ही।
और पिछले माह कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने इसे जो बजट में जो कम आवंटन किया गया है इसके लिए अप्रसन्नता भी जताई थी, यानी इसका विरोध भी किया था। तो कुल मिलाकर ये बड़ी खबर है जहां पर सितंबर में जनगणना शुरू होगी, 18 महीने में इसकी रिपोर्ट आएगी। कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से इसमें 4 साल का देर हो चुका है और क्योंकि अर्थशास्त्रियों के साथ विपक्ष ने भी इसको लेकर सरकार पर हमला बोला है। अर्थशास्त्रियों का मानना है कि इसमें देरी की वजह से अन्य सांख्यिकी सर्वेक्षण जैसे इकोनॉमिक डाटा, महंगाई, जॉब एस्टीमेट आदि की गुणवत्ता पर असर पड़ता है। और इसी मामले से जुड़े सरकारी अधिकारियों ने बताया है कि गृह मंत्रालय और सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय ने मार्च 2026 तक जनगणना के परिणाम जारी करने का लक्ष्य रखा है, जिसमें 15 साल की अवधि शामिल है और पीएम ऑफिस से प्रक्रिया शुरू करने के लिए अंतिम मंजूरी का इंतजार किया जा रहा है। जैसे ही अंतिम मंजूरी मिलेगी जनगणना के कार्यक्रम जारी कर दिया गया था। पिछली बार 2011 में करीब एक दशमलव दो एक करोड़ लोगों की जनगणना की गई थी। हर 10 साल में जनगणना होती है, लेकिन 2021 में कोविड की वजह से पूरा जनगणना कार्यक्रम निरस्त कर दिया गया था। हालांकि ऐप सब लॉन्च कर दिया गया था, कैसे जनगणना होगी सब कुछ डिजिटल करने के लिए जो मुहिम थी वो जारी हो गई थी, लेकिन उसके बाद अब जो है 2021 में नहीं हो पाई, सो सितंबर में शुरू होने की संभावना जताई जा रही है। तो ये थी वो खबर। इस खबर पर आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। NS NOW पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट आपके पास पहुंचे सबसे पहले। नमस्कार।